हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही अच्छी क्लास होने वाली है, नेक्स्ट जो भी आपका एग्जाम है। और दोस्तों, सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है, जो हम हरियाणा GK कवर कर रहे हैं वहाँ से लगभग सभी जो हमारे क्वेश्चन है वो मैच हो रहे हैं, तो अच्छी बात है भाई। तो आप सभी इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहें और आज का जो सेशन है वो एक बहुत ही अच्छा सेशन होने वाला है, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है आज की वीडियो में भी। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, टेक्सटाइल और कारपेट के लिए हरियाणा का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो कुछ क्वेश्चन हम वो कवर करेंगे जो यानी कि कल के एग्जाम में पुट हुए हैं, बाकी इसमें बहुत सारे अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे, यानी कि लगभग बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है आज की। तो इसका जो राइट बनेगा तो सी रहेगा, यानी कि पानीपत इसका सही आंसर रहेगा। किस नृत्य को हरियाणवी गिद्धा कहा जाता है? तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पुट हुआ है। तो इसका जो राइट बनेगा डी बिल्कुल, यानी कि झूमर नृत्य को हरियाणवी गिद्धा भी कहा जाता है, तो डी बिल्कुल इसका राइट है। ये आपका जो सर छोटू राम से संबंधित है, कौन सा अभियान चलाया एक पार्टी को सफल बनाने के लिए सर छोटू राम के द्वारा कौन सा अभियान चलाया गया? तो इसका जो राइट बनेगा जमींदार लीग। कौन सा रहेगा? जमींदार लीग। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार, इससे काफ़ी क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन है वो एग्जाम में बन सकते हैं, यानी कि लूर नृत्य एक ऐसा नृत्य है जिसमें प्रश्न उत्तर किए जाते हैं। मैं आपको समझाना चाहता हूँ, गायकों के द्वारा यानी कि जो नाचते हैं उनके द्वारा ही प्रश्न उत्तर किए जाते हैं। और ये जो लूर नृत्य है केवल महिलाओं से संबंधित है, आपको ध्यान रखना है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो महिलाएं नाचती हैं उनके साथ साथ वो एक दूसरे से क्वेश्चन आंसर करती हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ से इसका जो राइट बनेगा इससे फागुन यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट बनेगा, इस नाम से भी जानते हैं। तो इसका संबंध है लूर नृत्य का फाग के महीने से संबंध है। और ऐसे भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि लूर किस क्षेत्र का काफ़ी प्रसिद्ध नृत्य है, तो बांगर क्षेत्र का है। किस क्षेत्र का है? बांगर क्षेत्र का है। और जिला अगर आपसे पूछ ले तो जींद बन जाएगा इसका आंसर। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, तो बी बिल्कुल इसका राइट है। एशिया की सबसे बड़ी शुगर मिल हरियाणा के किस जिले में है? तो इसका जो राइट बनेगा यमुनानगर में है। कहाँ पर है? यमुनानगर में है। और कब इसकी स्थापना हुई? 1933 में हुई। और इसे सरस्वती शुगर मिल के नाम से जानते हैं। एक आपकी शाहबाद में उन्नीस सौ चौरासी पचासी में उसकी स्थापना हुई। शाहबाद आपका कुरुक्षेत्र में है। तो इसका जो राइट बनेगा डी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। हरियाणा के किस जिले में अमोनिया प्लांट स्थापित किया गया? तो ये भी कल के एग्जाम में क्वेश्चन पुट हुआ, तो इसका जो राइट बनेगा पानीपत, यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट है। दोस्तों ये क्वेश्चन भी कल के एग्जाम में पुट हुआ है। और ऐसे ही अगर आप क्वेश्चन ज्वाइन करना चाहते हैं, एक हज़ार क्वेश्चन है, एक भी आसान क्वेश्चन नहीं है। और इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, केवल उनासी रुपये फीस है, ज़्यादा फीस नहीं है। यहाँ से आपको दो हज़ार इक्कीस की हरियाणा की जनवरी से नवंबर तक की करंट अफेयर फ्री मिलेगी। साथ में दस एग्रीकल्चर एनिमल के प्रैक्टिस सेट है वो भी आपको फ्री दिए जाएंगे। और साथ में एक हज़ार आपके क्वेश्चन है हरियाणा GK के अच्छे लेवल के, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, केवल उनासी रुपये आपको पे करना है। तो हरियाणा पर्यावरण व शोध समिति का गठन कहाँ हुआ? तो कल के एग्जाम में ये क्वेश्चन बना है, तो इसका जो राइट बनेगा चरखी दादरी में। और पूछ लेगा कब की बात है, उन्नीस सौ बानवे में, किसके द्वारा?
सरवन के द्वारा, यानी कि राम सरवन के द्वारा किया गया। तो बी बिल्कुल इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा पहनावा महिलाओं की गर्दन से संबंधित है? तो इसका जो राइट बन जाएगा यानी कि डी बिल्कुल सही रहेगा। हंसला, गुलबंद, मोहनमाला तो सभी रहेगा, तो डी बिल्कुल सही है। ग्रीनिंग ऑफ वृक्षारोपण योजना हरियाणा में कब शुरू हुई? तो ये भी एग्जाम में पुट हुआ है, तो इसका जो राइट बनेगा उन्नीस सौ नवासी नब्बे, तो सी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन आपको ज़बरदस्त और एक अच्छे लेवल के मिलेंगे जो एग्जाम में आगे बन सकते हैं। वह कौन सा कामरेड है जिसने लॉर्ड इरविन को मारने वाले बम के निर्माण में सहयोग दिया? तो वो थे आपके लक्ष्मण दास। कौन थे? लक्ष्मण दास। तो ए बिल्कुल इसका राइट रहेगा और इसका भी संबंध कहाँ से है? हरियाणा से। जाट हाई स्कूल के संस्थापक कौन है? तो इसका जो राइट बनेगा इसका भी संबंध हरियाणा से है। जाट हाई स्कूल का जो संस्थापक है वो आपका बलदेव सिंह है। कौन है? बलदेव सिंह है। तो इसका ए राइट बिल्कुल सही आंसर है। नौजवान भारत सभा भिवानी की स्थापना किसने की? यानी कि नौजवान जो आपकी भारत सभा है इसकी भिवानी में स्थापना किसने की? तो इसका जो राइट बनेगा राधा कृष्ण वर्मा। कौन थे? राधा कृष्ण वर्मा, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट बनेगा। और दोस्तों इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहना क्योंकि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और मैं आपको एक ही बार बोलूँगा, एक ही बात बोलूँगा कि ये जो क्वेश्चन मैं कवर कर रहा हूँ नेक्स्ट एग्जाम में आपको यहाँ से जरूर मिलेंगे। आज हमारी बात को नोट कर लेना क्योंकि हमने कुछ वो डाटा कलेक्ट किया है जहाँ से प्रश्न आपके पुट हो रहे हैं एग्जाम में, तो यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट है। वायसराय लॉर्ड इरविन की ट्रेन के नीचे रखा गया बम कहाँ बना था? यानी कि इस बम का निर्माण कहाँ पर हुआ था? इसका जो राइट बनेगा रोहतक में भाई, यानी कि ए बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। गोहना का वह कौन सा स्वतंत्रता सेनानी है जो जलियांवाला हत्याकांड के समय उसी बाग में उपस्थित था? यानी कि गोहना का वह कौन सा स्वतंत्रता सेनानी है जो यानी कि जलियांवाला हत्याकांड के समय उसी बाग में उपस्थित था? तो ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और एक जबरदस्त क्वेश्चन हम कह सकते हैं। आज तक आपने ये क्वेश्चन कहीं कवर नहीं किया होगा, लेकिन जब HSSC जब हरियाणा GK का क्वेश्चन पूछता है तो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। तो इसका जो राइट बनेगा कन्हैया सिंह, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट रहेगा। डॉक्टर सत्यनारायण जिसकी मृत्यु सरकारी दमन के कारण हुई की प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? तो इसका जो राइट बनेगा बराहगढ़, यानी कि बराहगढ़, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। नवयुवक सभा की स्थापना कहाँ पर की? रेवाड़ी में, और इनके संस्थापक कौन थे? तो इसका जो राइट बनेगा बनारसी दास। कौन थे? बनारसी दास। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है, ए बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। और एक और जबरदस्त और एक अच्छा क्वेश्चन हम कह सकते हैं, शिवाजी नामक पत्र कहाँ से निकाला गया था? तो इसका जो राइट बनेगा शिवाजी नामक पत्र आपका कहाँ से निकला है? हिसार से। तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताइए जिसने मुख्यमंत्री से स्वतंत्रता का ताम्रपत्र लेना स्वीकार नहीं किया। तो इसका जो राइट बनेगा माधोराम। कौन थे भाई? माधोराम, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर बनेगा, ए बिल्कुल सही आंसर है। हीरा सिंह यानी कि चिनार किस रियासत में नौकरी करते थे? तो इसका जो राइट बनेगा जींद, यानी कि डी बिल्कुल इसका सही रहेगा। और जींद यानी कि चौथी जाट बेल्ट के नाम से भी इसे जानते हैं। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बना है और आगे भी बन सकता है, तो डी बिल्कुल इसका राइट रहेगा।
ड्यूलोजन को जहांगीर में कौन सा क्षेत्र मिला? तो इसका जो राइट बनेगा पलवल क्षेत्र दिया गया। कौन सा? पलवल दिया गया। और पलवल में क्या है, सबसे ज़्यादा गधे भी हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। पशु जनगणना के अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं, तो गधे सबसे अधिक कहाँ पर है? पलवल में। जैसे झज्जर, झज्जर से अगर हम मैच करें तो खच्चर, यानी कि खच्चर सबसे अधिक कहाँ पर है? झज्जर में है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जैसे कुत्ते सबसे अधिक कहाँ पर है? तो गुरुग्राम में है। तो ऐसे भी क्वेश्चन बनते हैं भाई, ठीक है। तो इसका जो राइट बनेगा यानी कि ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। नाथपंथी संप्रदाय का प्रमुख स्थल कौन सा है? तो इसका जो राइट बनेगा अस्थल बहोर है। कौन सा? अस्थल बहोर। तो ए बिल्कुल इसका राइट रहेगा। बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? तो इसमें से जो राइट बनेगा शुद्ध। शुद्ध आपका कहाँ पर है? जगाधरी में। अगर यहाँ से देखो, मैं आपको बता रहा हूँ जगाधरी भी है शुद्ध भी है, तो हमने कितनी बार आपसे बोला है कि जो प्रॉपर स्थान है वही आंसर लगाना है। बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? शुद्ध है। तो यानी कि वैसे ये जगाधरी में ही है, तो लेकिन स्थान की अगर हम बात करें तो शुद्ध रहेगा, तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। लाहौर षड्यंत्र केस में क्रांतिकारियों का वकील कौन था? तो इसका जो राइट बनेगा लाला श्यामलाल एडवोकेट, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। वह योगी कौन सा है जिसने क्षमादान को ठुकरा दिया? तो इसका जो राइट बनेगा, अब मैं आपको एक बात बोलूंगा, ये जो भी हम क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं इन सभी क्वेश्चन का कहीं ना कहीं हरियाणा से संबंध है। तो अगर आपको ये नेक्स्ट एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे तो एक और बात मेरी नोट कर लेना, ये ऑप्शन भी चेंज नहीं होंगे, क्योंकि हमने कुछ वो डाटा उठाया आज का जो यानी कि एग्जाम बिल्कुल ऑप्शन भी चेंज नहीं हो रहे हैं। तो ये हमारा काम है, हम कहीं से भी कैसे भी आपको तैयारी कर रहे हैं। और अगर यहाँ से जैसे लास्ट यानी कि दो दिन आपके एग्जाम हुए, अगर यहाँ से ऐसे ही क्वेश्चन पुट हुए वहीं से, तो आपको बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है आने वाले एग्जाम में। तो वह योगी कौन सा है जिसने क्षमादान को ठुकरा दिया? तो इसका जो राइट बनेगा योगी चंद्रनाथ, तो बी बिल्कुल इसका राइट रहेगा। 1909 ईस्वी में मिंटो मार्ले सुधार से पंजाब विधानसभा के लिए किन जिलों से एक सीट निश्चित हुई? तो किस जिले से यानी कि हुई? तो इसका जो राइट बनेगा हिसार से हुई, यानी कि इसका जो राइट बनेगा हिसार बिल्कुल सही आंसर रहेगा। 1909 की बात है भाई, ठीक ना। जो आपका मार्लो मिंटो सुधार की अगर हम बात करें उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं, तो इसका जो राइट है यानी कि बी बिल्कुल सही आंसर है। प्रथम विश्व युद्ध में किसने सैनिक भर्ती का विरोध किया? तो इसका जो राइट बनेगा, चार ऑप्शन आपके पास में है। प्रथम विश्व युद्ध में किसने सैनिक भर्ती का विरोध किया? तो पंडित नेकीराम शर्मा। किसने किया? पंडित नेकीराम शर्मा ने किया है। और इनका संबंध कहाँ से है? तो इनका संबंध भिवानी से है। और इन्होंने ही एक संदेश पत्रिका निकाली। कौन सी पत्रिका? संदेश पत्रिका निकाली 1930 में। और आपको ध्यान रखना है श्री राम शर्मा के द्वारा तिलक पत्रिका निकाली गई 1923 में। इस श्री राम शर्मा को हरियाणा का नवरत्न इतिहास और हरियाणा का तिलक भी कहते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना। और इनका संबंध झज्जर से रहेगा, जबकि इसका जो राइट आंसर है ये बिल्कुल सही आंसर है।
मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, ये शब्द किसने कहे? तो इसका जो राइट बनेगा, मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, तो ये शब्द कहे नेकी राम शर्मा ने। और अभी इसी के बारे में हमने आपको पूरी जानकारी दी है। एक कैलांग एक स्थान है, वहाँ पर इसका जन्म हुआ है भिवानी के अंदर। पत्रिका वगैरह हमने आपको बता ही दिया साथ के साथ। तो इसका जो राइट है यानी कि ए ही बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो दोस्तों एक छोटा सा प्रयास था और आपको रियल में वीडियो आज की अच्छी लगेगी। और मैं आपको एक और बात बता रहा हूँ, हम जो जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, हम आपसे बार बार एक ही बात बोल रहे हैं, वो सारे हम कवर करेंगे। तो आप सभी हमारी वीडियो एंड तक जरूर देखते रहें, जैसे भी आपको समय मिले तो जरूर देखें भाई। और बहुत सारी वीडियो हमने प्ले लिस्ट में भी डाल दी है, इसलिए हम आपसे बोलते हैं कि यहाँ से आपका हरियाणा GK में कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।